हेलो दोस्तों स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल बी ट्रैवलर पर दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे मेगालिय की राजदानी शीलोंग के बारे में जो कि एक ब्यूटिफुल टोरिस्ट प्लेस है इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप शीलोंग कैसे जाएं शीलोंग में ठैर दे और खानी भी ने की क्या विवस्ता रहेगी शीलोंग में कौन-कौन से प्लेसिस पर आप गूमने के लिए जा सकते हैं एंड शीलोंग में गुमने आने का best time कौन सा रहेगा साती सा दोस्तो हम आपको ये भी बताएंगे कि शीलोंग ट्रिप को complete करने में आपको कितना कड़ आएगा दोस्तो इस वीडियो में हम आपको शीलोंग ट्रिप से जोड़ी सभी information details में देने की कोशेश करेंगे इसलिए वीडियो को बिन स्किप किये एंड तक दिखिएगा चेलिए दोस्तों देर में करते वे शुरू करते हैं दोस्तों इंडिया में गूमने लएक बहुत से फेमस एंड ब्यूटिफुल टोरिस प्लेसिस हैं जिन में से एक है शीलोंग शेयर शीलोंग मेंगाले का एक खूपसूरस शेयर होने के साथ साथ मेंगाले की राजदानी भी कहलाता है शीलोंग इडिया के हिमाले राज्ये में मौझूद एक ब्यादी ब्यूटिफुल प्लेस है जो कि अपनी ब्यूटि के कारण दुनियावर में काफी फेमस है ये एक हिल स्टेशन है जहाँ पर आपको काफी ब्यूटिफुल लेक्स देखने को मिलती है इस वज़े से इसे जीलो का शेयर भी कहा जाता है और यहां की नेचर्स ब्यूटि के तो क्या ही कहने है जो कि हर टूरिस्ट को यहाँ पर आने पर मजबूर करती है शीलोंग में आपको ब्यूटिफुल लेक्स के साथ-साथ ब्यूटिफुल वाटर फॉल्स नेचर्स के सुन्दर नजारे आसपास की वेलिस की खुपसूर्ती और केफ्स देखने को मिलती है जिसे देखने के लिए आप बार बार शीलोंग गुमने आना चेहा होगी चली ए दोस्तो अब आपको यह सबसे पहले जानना होगा कि आप शीलोंग तक कैसे पहुँश सकते हैं आप शीलोंग तक बस, ट्रेम या फ्लाइट के थरू पहुँश सकते हैं अगर आप मेगा लेगे आस-ले के माध्यम से भारत के सभी बड़े शहरों से वैडन पहुंच सकते हैं अजरो वाईस आप ट्रेन या फिर फ्लाइड के तुरू ही गुवाटी तक पहुंच सकते हैं तो आपको गुवार्टी एरपोर्ट तक वाइफ लाइफ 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 को bus, sharing taxi या फिर private taxi की सुविदा मिल जाती है अगर आप bus से shilong तक जाना चाते हैं तो आपको luxury bus की सुविदा भी मिल जाती है जो की 600 पे से 600 पे से 700 पे तक की per person की टिकट रहती है shilong तक जानेगी govarty से अगर आप normal busses के थुरू जाना चाते हैं अगर आप प्रावेट टेक्सी बुक करके जाते हैं तो आपको प्रावेट टेक्सी 2600 रुपे से लेकर 3000 रुपे तक में बुक हो जाएगी गुवार्टी से शिलोंग तक जाने में आपको लबग 3 गंटे का समय लगता है लेकिन रास्ते के नजारों को देखते हुए ये टाइम काफी जल्ली ही कड़ जाता है रास्ते में आपको काफी beautiful नजारे देखने को मिलेंगे दोस्तो अब आप शिलोंग तक पहुँच जाएंगे तो अब बात करते हैं कि शिलोंग में ठैडने और खानी पीने की क्यावे बसता रहेगी शिलोंग में ठैडने के लिए आपको पुलीस बजार के आसपास में होटल देखने को मिल जाएंगे पुलीस बजार को city center के नाम से भी जाना जाता है पुलिस बज़ार में ठहरने के लिए आपको होटल 2000 पे से लेकर 5000 या 6000 पे तक में मिल जाते हैं आप अपने बज़ट के इसाब से यहाँ पर ठहर सकते हैं अगर आप थोड़ा कम बज़ट में ठहरना चाते हैं तो आप पुलिस बज़ार से एक से डेड़ किलोमेटर के आसपास में ठहर सकते हैं और वहाँ पर आपको होटल थोड़े कम प्राइज में मिल जाते हैं अब वहाँ पर स्टे कर सकते हैं अगर बात करें ही शीलोंग में खानी पीने की क्या विवस्ता रहेगी तो आपको आपके होटल के आसपास में या फिर पुलिस बज़ार के आसपास में पर लेकर जा सकते हैं इसमें आपका पैल्टरॉल के चाल्जिस इंक्लोड नहीं होते हैं तो पैल्टरॉल आपको अलग से ही लेना पड़ता है और आपके बास लाइसन्स जरूर होना चाहिए अब आप टैक्सी बूक कर लीजिए या फिर स्कूटी या फिर बाइक रेंट पर ले लीजिए और आप बात करते कि आप डेवन में सबसे पहले कहाँ पर गुमनी के लिए जा सकते हैं आप सबसे पहले शिलोंग वियू पॉइंट देखने के लिए जा सकते हैं जिसे शिलोंग पीक के नाम से भी जाना जाता है शिलोंग पीक की एंट्री टिकर 30 उरफे पर पर सन की रहती है और इसकी टैमिंग सुपे 9 बजे से 2 पर 3.5 बिजे तक रहती है और वैडनेस डे को ये क्लोज रहता है शिलोंग पीक से आपको शिलोंग शेहर का एक बेदी खूबसूरत नजारे देखने को मिलता है और यहां का वैदर भी इसकी खूबसूरती में चार चान लगा देता है यहाँ पर आप यहाँ के खुबसुरत नजारों को देख सकते हैं काफी अच्छा लगेगा आप यहाँ पर आएंगे और यहाँ के आसपास के वियू को देखेंगे तो अगर आप यहाँ पर फोटो शूट भी करना चाते हैं आप यहाँ पर यहाँ की ट्रेडिशनल ट्रेस में फोटो शूट करवा सकते हैं जिसके चार्जीस पचास रुपे पर परसन के रहते हैं दोस्तों यहाँ पर गूमने के बाद आप लेडी हैडरी पार्क के लिए जा सकते हैं जो की एक ब्यूटिफुल पार्क है इसकी एंट्रे टिकेट 10 रुपे पर परसन की रहती है और इसकी टाइमिंग सुबे 9 बजे से शाम 5 बजे तक की रहती है यह पार्क वीक के 7 डेज ओपन रहता है लेडी हैडरी पार्क शीलोंग आने वाले टोरिस्ट की लिस्ट में ज़रूर शामीन होता है बिकोज यह पार्क है ही इतना ब्यूटिफुल कि शीलोंग के सबसे ब्यूटिफुल टोरिस्ट अट्रेक्शन पे इसे गिना जाता है इस पार्क को एक मिनी जू के नाम से भी जाना जाता है यहापर आपको काफी वराइटी की बर्ट देखने को मिलती है यहापर आप अपना काफी अच्छा टाइम स्पेंड कर सकते है यहापर गुमने के बाद आप एलिफेंस फॉल के लिए जा सकते है यह भी शीलोंग का एक ब्यूटिफुल टोरिस्ट अट्रेक्शन है दोस्तों यह फॉल्स काफी ब्यूटिफुल लगता है एन एंट्रेक्ट इसकी 20 उर्पे पर पर संगी रहती है एन इसकी टाइमिंग सुभी 10 बजे से शाम 6 बजे तक रहती है यह वाटरफुल पूरे मेंगाले ट्रिप के सबसे पॉपुलर वाटरफुल में से एक माना जाता है इसके आसपास के नजारे भी आपको काफी ब्यूटिफुल लगेंगे एन यहाँ पर आकर आपको काफी अच्छा फील होगा दोस्तों उसके बाद आपको शीरोंग में ही केदेतर चर्च देखने को मिलता है जहाँ पर आप जा सकते हैं एक आप भी ब्यूटिफुल चर्च है जो की देखने में काफी एट्रक्टिव लगता है बाकि अगर आप अपनी ट्रिप का कुस्तर में शान्ती में बिताना चाते हैं तो यहाँ पर आना काफी बैस्ट रहेगा दोस्तों उसके बाद आप वार्ट्स लेक के लिए जा सकते हैं जो की काफी ब्यूटिफुल लेक है इस लेक के आसपास में आपको हरे बरे बगीचे देखने को मिलेंगे जो की काफी ब्यूटिफुल एन्वार्मेंट आपको देखने को मिलता है अगर आप अपनी फैमिली के साथ आएं तो ये शांदर प्लेस पिक्निक के स्पोर्ट के लिए भी काफी फेमस है आप अपनी फैमिली के साथ अच्छे से यहाँ पर इंजोई कर सकते हैं उसके बाद आप खुमियम लेक के लिए जा सकते हैं जो कि शीलोंग की सबसे पॉपुलर और ब्यूटिफुल लेक मानी जाती है और शीलोंग आने वाला हर्ट टोरिस्ट यहाँ पर जरूर आता है यहाँ से आपको काफी ब्यूटिफुल नजारे देखने को मिलते हैं फैमिली के साथ आने के लिए यह प्लेस भी काफी बेस्ट रहेगा शाम का कुछ समय आप काफी मज़ेतार तरीके से बिता सकते हैं यहाँ की टाइमिंग सुबह 9 बज़े से शाम 5 बज़े तक रहती है यहाँ पर आप बोटिंग जैसी कई सारी अक्तिविटीज को भी कर सकते हैं आप यहाँ पर इविनिंग टाइम में काफी इंजोई करिए उसके बाद आप अपने होटल के लिए जा सकते हैं और वही पर आप डिनर की व्यवस्ता कर सकते हैं दोस्तों देवन में आप लोकल साइट सिंग करके अपने होटल के लिए जा सकते हैं यही पर आपका देवन कम्पलीट हो जाएगा और उसके बाद आप नेक्स डे यानि कि देटू में उसी तरह टेक्सी बुक करके आप यहाँ पर बोटिंगो भी इंजोई कर सकते हैं और फोटो शूट भी कर सकते हैं और यहाँ पर इंजोई करने के बाद आप मौलिन नांग विलेज के लिए जा सकते हैं जिसकी एंट्रिफीस पचास लपे पर परसन की रहती है दोस्तो यह एश्य के सबसे साफ सुतरे विलेजिस में से एक माना जाता है और इस बज़े से इसे योनेसको द्वारा अवोर्ड भी मिला था इस विलेज के अंदर आपको काफी सारे बाग बाग इचे देखने को मिलते हैं और हर जगा पर आपको डस्ट पीन देखने को मिलता है यह काफी cleanest विलेज माना जाता है और यहाँ पर काफी कम population है कम से कम 80-100 गर होंगे यहाँ पर पूरे विलेज में जिसे देखने के बाद आपको काफी अच्छा लगेगा यहाँ पर आप अपना काफी अच्छा time spent कर सकते हैं दोस्तों यहाँ पर time spent करने के बाद आप नेविंग रूट बिरिज के लिए जा सकते हैं जहाँ पर आपको पेडों की जडों का पूल देखने को मिलता है जो कि 100 साल से भी पुराना वाना जाता है आप यहाँ पर ज़रूर जाएं क्योंकि यह प्लेस में गाले की काफी popular tourist places में से एक है यहाँ पर कई सारे tourist आते हैं आप भी यहाँ पर आकर अपने time spent कर सकते हैं और काफी सारी चीज़ों को enjoy कर सकते हैं explore कर सकते हैं इस जगा को काफी अच्छा फील होगा आप को यहाँ पर आकर यहाँ पर अच्छे से time spent करने के बाद आप अपने hotel के लिए वापस जा सकते हैं और यही पर आपका day two समापत हो जाएगा अगर आप दो दिन का trip बनाते हैं और आप budget trip बना रहे हैं तो आपके लिए दो दिन सफिशेंट रहेगा अगर आप थोड़ा number trip बनाना चाते हैं मैगाले के लिए तो आप day three में sweet falls के लिए जा सकते हैं and light loom के लिए भी जा सकते हैं और उसके बाद अगर आपके बस और भी समय है तो आप 16 पूंजी गिरे भी जा सकते हैं वहाँ पर भी आपको काफी सारे beautiful places देखने को मिलते हैं तो दोस्तो यही पर आपकी शीलोंग trip समापत हो जाती है अगर बात करें कि यहाँ पर आने का best time कौन सा रहेगा तो आप यहाँ पर अगस्त से लेकर माई के बीच में कभी भी आ सकते हैं और इस best time में आप काफी सारे places को अच्छे से explore कर पाएंगे दोस्तो अगर बात करें कि इस पूरी trip को complete करने में दो परसन का कितना खर्चा आएगा तो इस पूरी trip को complete करने में एक कपल का कर्चा 9000 पे से लेकर 10,000 पे तक का आएगा अगर आप एक budget trip प्लान कर रहे हैं तो आपको जैसे कि मैंने बताया कि आप hotel थोड़ा दो रिंग लेंगे और places के लिए आप स्कूर्टी रेंड पर ले लीजिए तो आपके और पैसे थोड़े बच सकते हैं तो दोस्तो आज की वीडियो में बस इतना ही आई होप मेरी इस वीडियो से आपको शीरांग ट्रिप की पूरी information मिली होगी अगर फिर भी कोई question मुझसे छूड़िया है तो आप हमें comment करके पूश सकते हैं या फिर आप हमें Facebook या Instagram पर message करके भी पूश सकते हैं हम बहाँ पर भी आपको इसी तरह की जानकरिया देते रहते हैं आई होप आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तो और परिवार के साथ वीडियो को जादल स्यादा शेयर करें एंड ऐसी ही और वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल अक्रिम को प्रेस करना ना भूले ताकि आने वाली इसी तरह की और भी वीडियो को आप सबसे पहले देख सकें दोस्तो अगर आप दार्जिलिंग या फिर हूटी के बारे में जानना चाते हैं तो आप इन वीडियो को देख सकते हैं थैंक यू सो मच जैहिंद